नमस्कार शिक्षक मित्रों, आज हम हल करेंगे 501 भारत में प्रारंभिक शिक्षा सामाजिक सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य। बहुत से शिक्षक साथियों का कमेंट आया है कि 501 का पहला प्रश्न का हल नहीं हो रहा है। फिक्र ना कीजिए दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से आप हल कर पाएंगे। <clears throat> तो आपको आना है सीधा फिर वही जो पिछले वीडियो में बता चुका हूँ, सेम प्रोसेस है, सीधा आपको आना पड़ेगा। याद रखिए कैसे लिखना है असाइनमेंट और कितने शब्दों में लिखना है, और जो प्रश्न जो यहाँ पर दिया गया है जिस इकाई से संबंधित रखता है उस इकाई से आप लिखिए, और अन्यथा इकाइयों का सहारा ना लें, नहीं तो आपका कम अंक मिलेगा और या फिर पुनः लिखने को कहा जाएगा। तो ये 501 से है दोस्तों, ब्लॉक 1 से। मैं इसको डब्ल्यू पी एस से खोलना चाहूँगा। कैसे लिखना है मैं एक वीडियो बना दिया हूँ, मेरे चैनल पर है, आप देखिए किस प्रकार से लिखना है आपको असाइनमेंट। तो बदलते वर्तमान समाज एवं शिक्षार्थी की आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु एक शिक्षक होने के नाते आप अपने आप में किस प्रकार बदलाव करना चाहते हैं। तो देखिए वर्तमान में जैसे ये परिवर्तनशील समाज और परिवर्तनशील समाज है और परिवर्तनशील विद्यार्थी हैं, तो उसके हिसाब से ये जो पॉइंट है यहाँ पर, ये 16 पृष्ठ क्रमांक है, ये देखिए ये 16 पृष्ठ क्रमांक है। एक अध्यापक की विशेषताएं, उसकी भूमिकाएं तथा दायित्व। इस पॉइंट को लिखना नहीं है आपको, यहाँ से लिखना है। परिवर्तनशील समाज को देखते हुए, परिवर्तन समाज एवं शिक्षार्थी की आवश्यकताओं को देखते हुए मैं एक शिक्षक होने के नाते निम्नलिखित बदलाव करना चाहूँगा। और किस लिए प्रौद्योगिकी की दखल कारण वैश्विक समाज में विस्मयकारी परिवर्तन हो रहे हैं। आईसीटी, आईसीटी हमारे जीवन के लगभग सभी पक्षों को प्रभावित कर रही है और इनके मूलभूत जानकारी होना चाहिए। अगर नहीं है तो मैं ये निम्नलिखित बदलाव करना चाहूँगा। और सीधा आपको आना है कहाँ पर, पेज नंबर जैसे ये 17, ये 18, 18 की यहाँ पर देखिए, आज के अध्यापक को उन मुद्दे से जो नई अधिगम प्रक्रिया, इसको आप यहाँ से लिखेंगे जो आपको कंप्यूटर से संबंधित है, इसमें समझना और सीखना, ये यहाँ तक आकर आपको लिखना है। और सेंटेंस बनाना है तो, तो बदल बदलाव करना चाहते हैं तो यहाँ पर जो दिया गया है उस सेंटेंस के अनुसार आपको उत्तर देना है। प्रश्न जैसे दिया गया है, जैसे यहाँ पर दिया है, आज के अध्यापक को उन मुद्दे से जो नई अधिगम प्रक्रिया तथा नवीन अधिगम पर्यावरण से जुड़े संबंध होना होगा दिया है। तो इसको आप अपने आंसर के अनुसार कैसे लिखना चाहेंगे कि मैं एक अध्यापक में अगर होने के नाते उन मुद्दों से जो नई अधिगम प्रक्रिया तथा नवीन अधिगम पर्यावरण से जुड़े संबंध होना होगा, मतलब इस प्रकार से इसमें मैं बदलाव करना चाहता हूँ। अगर मुझे पर्यावरण की जानकारी नहीं है तो ये जानकारी मैं एक शिक्षक होने के नाते मुझे होना चाहिए। अगर मेरे में नहीं है तो ये बदलाव मैं करना चाहता हूँ। ये जो पॉइंट है आपको यहाँ से यहाँ तक लिखना है। फिर आपको आपका आंसर नहीं हुआ है दोस्तों पूरा, फिर आपको सीधा आना है पृष्ठ क्रमांक उन्नीस पर। ई कल्चर का विकासक तथा पोषक गुण अगर नहीं है तो मैं ये बदलाव करना चाहूँगा, ये सीखना चाहूँगा। फिर नेटवर्कर तथा परिवर्तनकर्ता अगर नहीं है तो ये मैं सीखना चाहूँगा। अधिकर्ता तथा सुसाधक नहीं है तो ये गुण मैं चाहूँगा। और ये जो पॉइंट पूरे तो पॉइंट दिया है दोस्तों, ये इस पॉइंट को पूरे लिखना है आपको। फिर आपको इसी पे आधारित पर आपको कम से कम दो उदाहरण देना है। जैसे आ, टेक्नो शिक्षक, अगर मैं टेक्नो शिक्षक नहीं है, अगर मैं सीख जाता हूँ तो भविष्य में बच्चे जो है पचास साल तक कभी भी वो टेक्नो जानकारी से अनभिज्ञ नहीं हो सकता, क्योंकि उसको प्रारंभिक स्तर पर ही टेक्नो शिक्षा के बारे में दिया। जैसे रामू को कक्षा इसमें पर्यावरण की जानकारी चाहिए था तो उस संबंध में मैं इतना इतना जानकारी दिया। इस प्रकार से आप उदाहरण बनाएंगे दोस्तों, और सभी का दस में दस सबका सेम सेम आंसर नहीं होना चाहिए। उदाहरण आपका भिन्नात्मक उदाहरण होना चाहिए, पहले वाले का दूसरा उदाहरण होना चाहिए, दूसरे वाले का पहला उदाहरण होना चाहिए। मतलब उदाहरण आपको अपने से बनाना है और विषय से भटकना नहीं है दोस्तों। अब केवल इसमें आपको केवल उदाहरण बनाना है दोस्तों, अब कैसे बनाना है वो भी मैं बता दिया हूँ। और जो है ये जो परिवर्तनशील समाज में ये एक अध्यापक के रूप में मैं ये जो है पूरे पॉइंट बदलाव लाना चाहता हूँ। घबराइए ना दोस्तों, यही आपका आंसर है ऑफिशियल तौर पे, ये आपके सिलेबस में है। तो आप इसी आंसर को लिखिए और कम से कम दो उदाहरण बनाइए, पाँच सौ शब्दों में लिखना है दोस्तों। और हाँ, बाकी असाइनमेंट का आंसर के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर आपको दिखेगा प्लेलिस्ट असाइनमेंट आंसर्स और N I S news. N I S news में आपको जानकारी मिलेगी कि हम जो है असाइनमेंट के आंसर कैसे लिखें, पेज कैसे होना चाहिए और कितने शब्दों में क्या लिखें, नामांकन नंबर कहाँ पर लिखेंगे, नाम पता क्या लिखना है, वो पूरी जानकारी मैं उसमें दे दिया हूँ। फिर आपका असाइनमेंट नंबर, असाइनमेंट आंसर में पूरे सारे प्रश्न का उत्तर दिया गया है। धन्यवाद मित्रों। नेक्स्ट प्रश्न के उत्तर के लिए, दूसरे प्रश्न के उत्तर के लिए आपको सब्सक्राइब करना होगा इस चैनल को। फिर आपको हम बताएंगे पाँच सौ एक का दूसरे प्रश्न का उत्तर अगले वीडियो में। धन्यवाद साथियों।